गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की हमारी class most repeated idioms and phrases की होने वाली है, जिसमें हम एग्जाम्स में बार बार पूछे जाने वाले IDIOMS एंड PHRASES का मीनिंग सीखेंगे। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। इडियम है टू ब्रिंग टू लाइट, यानी उजागर करना, प्रकाश में लाना या प्रकट करना। If someone bring something to light they discover it और मेक इट नॉन पब्लिकली। यदि कोई कुछ प्रकाश में लाता है तो वह उसे खोज लेते हैं या उसके बारे में सार्वजनिक रूप से बता देते हैं। सेंटेंस है I will bring to light the truth. मैं सच सबके सामने प्रकट कर दूंगा या सच सार्वजनिक रूप से उजागर करूंगा या सच की खोज करूंगा। तो टू ब्रिंग टू लाइट का मीनिंग होता है टू रिवील क्लियरली, यानी किसी बात को स्पष्ट रूप से प्रकट करना, और टू डिस्क्लोज समथिंग यानी किसी बात को सार्वजनिक रूप से उजागर करना। नेक्स्ट इडियम है to get into hot water. इसको हम ऐसे याद रखेंगे कि पुराने समय में महलों पर या दुर्ग पर हमला करने वाले दुश्मनों के ऊपर ऊपर से उबलता हुआ गर्म पानी गिराया जाता था, जिससे दुश्मनों को जलाया जा सके या नुकसान पहुंचाया जा सके। तो to get into hot water का मीनिंग होता है मुसीबत में पड़ना। If someone is get into hot water they are in trouble. अगर कोई व्यक्ति गर्म पानी में गिर गया है तो इसका मतलब है वो मुसीबत में है या मुश्किल परिस्थिति में है। सेंटेंस है we will get into hot water if the teacher hears about this, यानी अगर टीच-, टीचर ने इसके बारे में सुन लिया तो हम मुश्किल में पड़ जाएंगे। तो to get into hot water का मीनिंग होता है टू गेट इनटू ट्रबल, यानी मुसीबत में पड़ना, और to get into difficult situation यानी मुश्किल परिस्थिति में पड़ना। Find yourself in a serious situation where you could be punished, यानी अपने आप को गंभीर परिस्थिति में पाना जहां आपको सज़ा मिल सकती है। नेक्स्ट इडियम है to make both ends meet. इस इडियम को हम ऐसे याद रखेंगे कि कोई व्यक्ति बची हुई रस्सियों के टुकड़ों के एंड्स को या सिरों को जोड़कर लंबी रस्सी बना लेता है और फिर उससे अपना काम चलाता है, या बचे हुए कपड़ों के टुकड़ों के सिरों को एंड्स को जोड़कर अपने लिए एक ड्रेस बना लेता है। तो इसका मतलब है वह जैसे तैसे गुजारा कर रहा है या मुश्किल से गुजारा कर रहा है। तो to make both ends meet का मतलब हो जाएगा मुश्किल से गुजारा करना या किसी तरह से गुजारा करना। सेंटेंस है we will need to start saving money in order to make both ends meet, यानी हमें किसी तरह से गुजर बसर करने के लिए धन की बचत करने की आवश्यकता होगी। तो to make both ends meet का मीनिंग हो जाएगा manage expenses with just enough funds, यानी बहुत थोड़े या केवल पर्याप्त धन के साथ खर्चों का प्रबंधन करना। या to have enough money to buy what you need to live, यानी इतना कम पैसे होना या केवल पर्याप्त धन होना कि आप सिर्फ मूलभूत आवश्यकता या बेसिक ज़रूरतों की चीज़ें ही खरीद सको, या टू मैनेज यानी कैसे तैसे गुजारा करना। एक और इडियम है live from hand to mouth. इसका मतलब भी होता है जैसे तैसे गुजारा करना, मुश्किल से गुजारा करना। और गेट बाय ये फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब भी होता है मुश्किल से या जैसे तैसे करके गुजारा करना।
नेक्स्ट IDIOMS है to pay through the nose. इस IDIOMS को हम ऐसे याद रखेंगे कि जब बोलियाँ लगाई जाती हैं तो लोग अपनी नाक रखने के लिए या अपने आप को ज़्यादा रईस बताने के लिए या किसी से कंपटीशन में ऊँची से ऊँची बोली लगाकर किसी वस्तु को खरीदते हैं, तब वे उस वस्तु की उचित कीमत से काफ़ी अधिक भुगतान करते हैं। तो to pay through the nose का मीनिंग होता है भारी कीमत देना या उचित मूल्य से काफ़ी अधिक कीमत चुकाना। If you pay through the nose for something means you pay more than the usual price for it. यानी अगर आप किसी वस्तु का नाक के थ्रू पेमेंट करते हैं तो इसका मतलब है आप उस वस्तु की सामान्य कीमत से बहुत अधिक मूल्य में उसे खरीदते हैं। सेंटेंस है you have to pay through the nose to get that house, यानी वह घर खरीदने के लिए आपको भारी कीमत चुकानी होगी। तो to pay through the nose का मीनिंग होता है to pay an extremely high price, यानी अत्यधिक व बहुत अधिक कीमत चुकाना, उचित मूल्य से काफ़ी अधिक कीमत चुकाना। नेक्स्ट IDIOMS है टू पुल वंस लेग। इसका मतलब होता है किसी की टांग खींचना या मजाक उड़ाना। If you pull someone's leg you play a joke on them by saying something that is not true. अगर आप किसी की टांग खींचते हैं तो इसका मतलब है आप कोई झूठी बात बोलकर उनका मजाक उड़ाते हैं, उनसे मजाक करते हैं। सेंटेंस है don't worry about what he said, he is just pulling your leg, यानी उसने जो कुछ कहा है उसकी चिंता मत करो, वो ऐसे ही तुमसे मजाक कर रहा था, तुम्हारी टांग खींच रहा था। तो टू पुल वंस लेग का मीनिंग होता है to make fool of, playing a joke with someone, fool और trick someone in humorous way, किसी से मजाक करना या किसी की टांग खींचना। नेक्स्ट IDIOMS है हैट्स ऑफ या to take one's hat off to someone, यानी किसी के लिए अपने हैट को उतारना। इसका मतलब होता है किसी की प्रशंसा करना या किसी ने कुछ अच्छा काम किया है उसके लिए उसको सल्यूट करना। सेंटेंस है I take my hat off to her, she did a great job. उसने बहुत अच्छा काम किया है इसलिए मैं उसको सलाम करता हूँ या उसकी प्रशंसा करता हूँ। तो हैट्स ऑफ या to take one's hat off to someone का मीनिंग हो जाएगा to praise someone, to salute, to congratulate और to pay tribute to someone for something, यानी किसी ने कुछ अच्छा काम किया है उसके लिए उसको सलाम करना, उसकी प्रशंसा करना या उसका अभिवादन करना या उसकी तारीफ़ करना। नेक्स्ट IDIOMS है टेक टू हील्स या to take to one's heels. इस IDIOMS को हम ऐसे याद रखेंगे कि गर्ल्स अगर किसी पार्टी में जाती हैं तो वे हील्स पहनकर तैयार होकर जाती हैं और अगर वहाँ उन्हें कोई खतरा महसूस होता है तो उन्हें अपने हील्स या ऊँची एड़ी के सैंडल को हाथों में उठाकर भाग जाना चाहिए, क्योंकि हील्स को अगर पहन कर जाएगी तो भाग नहीं पाएगी। तो टेक टू हील्स या to take to one's heels का मीनिंग होता है दुम दबाकर भागना या डर कर भाग जाना। सेंटेंस है they took to their heels when they saw the policeman approaching, यानी जब उन्होंने पुलिसकर्मी को आते देखा तो वो डर कर भाग गए या दुम दबाकर भाग गए। तो टेक टू हील्स का मीनिंग होता है to flee, to run away in fear, यानी डर कर भाग जाना या दुम दबाकर भाग जाना।
इडियम है a chip off the old block, मतलब पुराने ब्लॉक से अलग हुआ एक टुकड़ा। तो अगर किसी ब्लॉक का एक चिप है या टुकड़ा है तो वो भी उस ब्लॉक जैसा ही होगा। तो a chip off the old block का मतलब होता है जैसे माता पिता वैसी संतान होना। If you describe someone as a chip off the old block, you mean that they are just like one of their parents in character or behavior. अगर आप किसी को a chip of the old block कहते हैं तो आपका मतलब है वे स्वभाव से या दिखने में बिल्कुल अपने माता या पिता जैसे हैं। सेंटेंस है John looks like his father, a real chip off the old block. यानी जॉन बिल्कुल अपने पापा जैसा दिखता है, वह वास्तव में a chip off old block है, यानी जैसा बाप है वैसा बेटा है। तो a chip off the old block का मीनिंग होता है someone similar in character to one's father और मदर और रिजेम्बलिंग पेरेंट्स। नेक्स्ट इडियम है a close fisted person. Fist यानी मुट्ठी और क्लोज यानी बंद मुट्ठी वाला व्यक्ति। तो इस इडियम को हम ऐसे याद रखेंगे कि एक व्यक्ति है, उसके हाथ में पैसे हैं और जब भी पैसे खर्च करने का वक्त आता है तो वह व्यक्ति कसकर अपनी मुट्ठी बंद कर लेता है और अपने पैसे किसी को भी नहीं देता और ज़रूरत की चीज़ों पर भी पैसे खर्च नहीं करता। तो इसका मतलब है वह एक कंजूस आदमी है। तो एक क्लोज फिस्टेड पर्सन का मीनिंग हो जाएगा कंजूस आदमी, अनुदार। सेंटेंस है he is a close fisted man as he never participates in any occasion. यानी वह एक कंजूस व्यक्ति है क्योंकि वह कभी भी किसी भी समारोह में भाग नहीं लेता, क्योंकि समारोह में भाग लेने के लिए पैसे खर्च करने पड़ते हैं और वो पैसे खर्च करना नहीं चाहता, इसलिए वह किसी भी समारोह में भाग नहीं लेता, यानी वो कंजूस आदमी है। तो एक क्लोज फिस्टेड पर्सन का मीनिंग हो जाएगा a miser man, a stingy person और अनजेनरस और पासिमोनियस। इन सब का मतलब भी होता है कंजूस आदमी। नेक्स्ट इडियम है ए डाइम ए डोजन। तो डाइम यानी डॉलर का दसवां हिस्सा, a coin of US worth one tenth of dollar, और डोजन यानी बारह। तो अगर कोई वस्तु एक डाइम में बारह आ रही है, इसका मतलब है वो बहुत सस्ती है या कौड़ी के भाव में है। सेंटेंस है cups like this are a dime a dozen, यानी इस तरह के कप्स बेहद सस्ते होते हैं। तो ए डाइम ए डोजन का मीनिंग हो जाएगा so plentiful as to be valueless, यानी इतना ज़्यादा मात्रा में होना कि मूल्यहीन हो, या very common and of no particular value, यानी बेहद सस्ते होना, कौड़ी के भाव में मिलना। आज की क्लास आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपने सजेशन कमेंट बॉक्स में दें। Thanks for watching.